हमसे जलने वाले भी क्या खूब जलते हैं।
मुझे क्यों दे रही हो?
हमसे जलने वाले भी क्या खूब जलते हैं और महफिलें खुद की सजा के चर्चे हमारी करते हैं।
अभी वो भी खाएँगे।
वाह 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 वाह। Hello friends, welcome back my YouTube channel Neeru Pandey love marriage. आज फिर से मैं एक ज़रूरी बात के साथ आप लोगों के सामने प्रकट हुई हूँ, आई हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि सुनेंगे ज़रूर। जी हाँ ज़रूर सुनिएगा। खास करके हमारे नए यूट्यूबर जो हैं, उनके लिए ये बात है, क्योंकि जो पुराने हो गए हैं, वो समझदार हो चुके हैं, समझ चुके हैं, लेकिन फिर भी होपलेस हो ही जाते हैं वो लोग भी कभी कभी तो मैं उन लोगों से ये बात कहना चाहूँगी, जो कहने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिएगा। इसकी बिल्कुल भी ना करिएगा, क्योंकि आप ही लोगों के फ़ायदे की बात मैं हमेशा करती हूँ। पहली बात यूट्यूब पर हम सब आए हैं अपनी मर्ज़ी से, अपने लिए आए हैं। वो बात और है कि हाँ हम ये भी चाहते हैं मतलब कुछ ही लोग चाहते हैं ये कि हाँ हम अपने लिए आए हैं तो अगर हमसे हो सके तो दूसरों का भी भला करते चले। जैसा कि मैं हमेशा यही चाहती हूँ और करती भी हूँ जितना बन पड़ता है। लेकिन अगर आपसे कोई जलन कर रहा है, ईर्ष्या कर रहा है, आपको कुछ भी गलत कह रहा है तो मेरी ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि परेशान बिल्कुल भी ना होइएगा, क्योंकि अगर आपसे कोई जल रहा है, ईर्ष्या कर रहा है या फिर आपको कुछ गलत कह रहा है तो कहीं ना कहीं आप बेहतर हो रहे हैं दोस्तों। ये मेरा मानना है और ये हमको लगता है सही मानना है मेरा, क्योंकि जब हम किसी से बेहतर होते हैं तभी तो जलन की बू आती है, तभी इंसान जलता है, किसी से भी ईर्ष्या तभी करता है, क्योंकि जब हमारे पास कुछ भी नहीं हो, चाहे वो व्यवहार हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो कोई भी चीज हो ए टू जेड, अगर हमारे पास नहीं है तो हमसे कोई नहीं जलेगा। हाय हाय लोग करते हैं, तब अफसोस दिखाते हैं, दिखावा करते हैं अफसोस करने का। लेकिन अगर आपके पास हो गया, इनमें से कोई भी चीज किसी और को अच्छी लगने लगी, आपका सराहना होने लगा, तो फिर ईर्ष्या चालू हो जाती है। तो इसका मतलब यही हुआ ना कि हम उस व्यक्ति से बेहतर हैं जो हमें गलत बात कह रहा है, जो हमारे लिए गलत सोच रख रहा है। क्योंकि अगर हमको 20 लोग अच्छा कह रहे हैं तो किसी एक के कहने से हम गलत नहीं हो जाएँगे। तो एक के कहने दीजिए, अगर कोई भी कह रहा हो, चाहे मुझे कहे चाहे किसी और को कहे, मैं मैं नहीं परेशान होती हूँ। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी ये बात कहूँ कि बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस आप लोग अपना काम करते जाइए और एक बात ध्यान से सुन लीजिएगा, मंजिल आपको खुद के दम पे मिलेगी। ऐसा नहीं है कि कोई आपको सहारा देगा, सपोर्ट देगा। आप अपने ऊपर भरोसा रखिए, सहारा देने वाला ईश्वर है। और हमारे दो चार दोस्त ऐसे हैं जो देते हैं सहारा।
जो करते हैं वो करते रहेंगे। मैं आप लोगों को बता दूँ 85 परसेंट वीडियो मेरी नॉन सब्सक्राइबर लोग देखते हैं। मतलब 15 परसेंट लोग ही मेरी वीडियो देखते हैं जो सब्सक्राइब किए हैं। मैंने शुरू से ये बात कही है कि मेरा सपोर्ट तो बिना चैनल वाले लोगों ने किया है। उनका तहे दिल से मैं फिर से धन्यवाद कहती हूँ, हमेशा कहती रहूँगी, उनकी शुक्रगुजार मैं हमेशा रहूँगी। तो कुल मिला जुला करके अपने व्यवहारों को, विचारों को सही रखिए। कहने वालों का क्या काम है भाई? वो तो उनका यही एक ही काम है। बस एक बात और जान लीजिए कि अगर आपसे कोई जलन करने लगे तो आप और बेहतर बनने की कोशिश करिए, और अच्छा करने की कोशिश करिए। ना कि घबरा जाइए, डर जाइए कि उन्होंने ऐसा क्यों कह दिया। बहुत लोगों के वीडियो पे बहुत सारे कमेंट आते होंगे, अच्छे आते होंगे, बुरे आते होंगे, घबरा जाते होंगे वो लोग। क्योंकि जो गलत नहीं होता, उसको परेशानी तो होती ही होती है देख करके। इस बात को मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ।
यहाँ लाओ कॉपी दे दो।
लेकिन मैं, मुझे फेसबुक पे एक आदमी है, वो कमेंट करता है, नीरू जी, आप मुझे भूल गई?
यहाँ आओ।
नीरू जी, आप मुझसे नाराज़ हैं? नीरू जी, क्या बात है, आप बात नहीं कर रही हैं? नीरू जी, आप मुझसे इतनी गुस्सा है? क्या नीरू जी, आप मुझसे इतनी नफरत क्यों करती हैं? मैं बड़ा दिन तक सोचती रही, ये कौन है, ये कौन है? मैं उसकी आईडी में जाने की कोशिश की, मैंने देखा उसकी आईडी ब्लॉग मतलब प्राइवेट थी, मैं जब उसको फॉलो करती तब वो मुझे दिखता।
एक तुम्हारे पापा का है तुम्हारे मम्मी का है।
फिर मैंने कहा अगर फॉलो करूँगी तो मैसेंजर ओपन हो जाएगा मतलब उसको मैसेज करने का मौका मिल जाएगा। फिर उस बात से मेरे ये दिमाग में आई बात कि वो डिस्टर्ब करने के लिए ये काम कर रहा है, जबकि मैं उसको तो जानती भी नहीं हूँ। लेकिन वो ये सोच के कर रहा है कि चार लोग जब देखेंगे, ना मेरी जाति का है, ना बिरादरी है, ना रिश्तेदार है, ना नाता है, ना बाता, कहीं दूर दूर तक मैं उसको नहीं जानती हूँ। लेकिन वो ऐसे लिखता जैसे वो मेरे बहुत पुराने दोस्त हों। फिर मेरा दिमाग काम किया, मुझे परेशान करने के लिए कह रहा है, क्योंकि चार लोग जब देखेंगे तो फिर मैं उसमें रिप्लाई करूँगी, पूछूँगी आप कौन है या क्या है, कुछ तो जवाब दूँगी, लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया। जब मैं उसे जानती नहीं, मैं उसकी बात का क्यों जवाब दूँ? उसी से संबंधित मेरा दिमाग यूट्यूब पर भी काम किया, वीडियो पे। किसी के भी वीडियो पे जब ऐसे कमेंट आते होंगे तो वो आदमी सब पका जाता होगा, जैसे कोई कहे नौटंकी बात, जैसे कोई कहे ड्रामे बात, जैसे कोई कहे आ, बदल गई, अपने दिनों को भूल गई। तो भाई देखिए, अपने दिनों को कोई नहीं भूलता है, याद सबको रहता है। बस फ़र्क इतना है कि जब यूट्यूब पर आए हैं तो खाली समाज सेवा ही करते रहेंगे।
कि अपने लिए भी कुछ करेंगे। और समाज सेवा तब अच्छी लगती है जब सेवा करने वाले लोग अच्छे हों। हम मुफ़्त की सेवा करते जाए पागल बन करके और वो लोग सेवा लेते जाएँ लेते जाएँ, कहीं और भागते जाएँ। क्यों भैया? हम पागल तो है नहीं। हम भी तो भाई अपने लिए काम करने आए हैं। तो अपने लिए भी काम करें और दूसरों के लिए भी काम करें, लेकिन दूसरों के लिए ऐसे लोगों के लिए काम करिए जो वाकई में विश्वास पात्र हों, जो अच्छे हों, बाई नेचर अच्छे हों, जिनको ज़रूरत हो। मूर्ख ना बनिए और ना ही किसी को बनाइए। आज की डेट में सभी लोग समझदार हैं। बस इतना ही कहना था दोस्तों, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और ऐसे कमेंट पे बिल्कुल ध्यान ना दीजिए। मस्त राम मस्ती में आग लगे करे बस्ती में। बाय बाय, अपना ध्यान दीजिएगा, टेक केयर। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much.